तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ इस कोरोना पेंडेमिक में आप लोग स्वस्थ और अपने घर में अपने फैमिली के साथ सुरक्षित होंगे। आज मेरे दिल में एक सवाल उठा कि जब हम किसी चीज़ से अपने को बांध लेते हैं, किसी चीज़ के प्रति हमारा इतना लगाव हो जाता है कि उसे छोड़ना भी बहुत मुश्किल होता है, और छोड़ने के बाद इतना हमें दुख होता है, परेशानी होती है कि वो हमारी सेहत को, जो हमारे दिमाग पे पहले असर डालती है और उसके साथ धीरे-धीरे हमारे शरीर को परेशान करती है, मतलब स्वास्थ्य आपका उससे इफेक्ट होता है। क्योंकि जैसा आज के दुनिया में होता है कि जितनी भी बीमारियों का एक घर है, या शुरुआत बोल लें या स्टेप्स जहाँ से शुरुआत होता है, वो दिमाग से शुरू होता है। सब दिमाग का खेल है। आपको आगे बढ़ना है तो अपने में ढूंढना पड़ेगा कि हम वो सब कुछ कर सकते हैं। जो सब कुछ कर सकता है कोई आसमान से नहीं टपकता। हम ही जैसे लोग होते हैं जिनके will power strong होते हैं, जो अपने में यकीन रखते हैं, जो सारी परेशानियों में समझते हैं कि हमें वो सारा गुण है जि, जिसकी वजह से हम हर काम कर सकते हैं। ऐसे लोग आगे निकलते हैं, गिरते हैं, पड़ते हैं, लेकिन फिर भी वो आगे निकलते हैं। जो आदमी दौड़ेगा नहीं कि मैं गिर जाऊंगा, मैं लड़खड़ा जाऊंगा, वो दौड़ना नहीं सीख पाएगा। और दौड़ना नहीं सीख पाएगा क्या? दौड़ नहीं पाएगा। हमें ये चीज़ डिसाइड करना पड़ेगा कि भगवान ऊपर वाला हर इंसान को ऐसा बनाया है कि आप जो चाहे कर सकते हैं, बस आप उसके लिए मन में जिद ठान लें, आप एक रास्ता चुनें कि मेरे को क्या करना चाहिए, मेरे में क्या करने का हुनर है। ये सब आप जब जान लेंगे, क्योंकि अपने को आकलन करना बहुत ज़रूरी है। जब तक आप अपने आप को आकलन नहीं करेंगे, अपनी क्षमताओं का कि मेरे में क्या हुनर है और किस काम में मेरा मन लगता है, तो ये दो तीन चीज़ें डिसाइड कर लेंगे तो आपको बहुत सहूलियत होगा। ये बात मैं इसलिए बना रहा हूँ और ये मैं जो story बोलने जा रहा हूँ उससे के पहले ये इसलिए बोल रहा हूँ कि आपको थोड़ा-थोड़ा समझ में आए। story तो एक माध्यम होता है जिससे कि हम उसको इजीली समझ पाते हैं, इजीली कनेक्ट होते हैं कि इस story का में क्या हुआ, कैसे हुआ, उससे आपको समझने में थोड़ा सा इजी महसूस होता है क्योंकि कनेक्ट होते हैं आप। ऐसे ही एक बार हर घर में बच्चे होते हैं, जिज्ञासु होते हैं और अपने से बड़े जो होते हैं, चाहे शिक्षक हो, चाहे वो माँ बाप हो या बुज़ुर्ग दादा दादी हो, उनसे जो भी जिज्ञासा उनके मन में उत्पन्न होता है उसका सवाल पूछते हैं। और जैसा आदमी के पास अनुभव होता है उस अनुभव के हिसाब से वो अपने बच्चों को या जो सवाल पूछता है उसको जवाब देते हैं। तो ऐसा ही एक बच्चा था जो अपने दादाजी से हमेशा पूछता था कि दादाजी आप मेरे को बताइए कि मैं आज स्कूल में मैं जब भी नंबर कम लेके आता हूँ तो आप बोलते हैं कि नहीं और प्रयास करो, मन में मत बांधो।
तो मन के बांधने का मतलब नहीं समझ पाया। आप जब भी मैं कोई परेशान होता हूँ या कोई ऐसे चीज़ों में फंस जाता हूँ जो कठिन परिस्थिति होती है, तो आपसे मैं पूछता हूँ कि अरे यार मैं तो क्या करूँ दादाजी, मेरे को कोई बताइए। तो आप हमेशा यही बोलते हैं कि आपको उससे अपने मन को मत बांधो, उसको, उस बात को अपने मन, मन में मत बैठने दो, विफलता को मन में मत बैठने दो, जो भी आपके कठिन परिस्थिति है उसको मन में बैठने दो, आगे बढ़ो, प्रयास करो। आप किसी चीज़ में आप कोई कमी रह गई, आप जो आपने लक्ष्य बनाया उसमें कमी रह गई, तो आप सोचो कि हमारे प्रयास में कहीं ना कहीं कमी है, थोड़ा सा और प्रयास करना चाहिए, क्योंकि प्रयास आपके हाथ में है। तो आपको प्रयास ये सोचना चाहिए कहीं ना कहीं प्रयास में मेरे कमी है जिसकी वजह से मेरे मन मुताबिक रिजल्ट नहीं आया। तो दादाजी ने बोला चलो आज घुमा के लाता हूँ। तो लड़का गया घूमने। घूमते घूमते उन्होंने एक, एक बगीचे में लेके गया। बगीचे में देखा कि एक हाथी जो है, बड़ा सा विशालकाय हाथी है और एक रस्सी से बंधी हुई है। तो बोले कि दादाजी ने पूछा, देखो बेटा, देखो एक विशालकाय हाथी है, एक मामूली रस्सी है, इसको तोड़ सकती है कि नहीं? कह रहे तोड़ सकती है। तो बोला है कि क्यों नहीं तोड़ पा रही है? तो लड़का बोला पता नहीं मेरे को। कह रहे आओ। तो हाथी का जो मालिक था या जो हाथी था उसका रख रखाव करता था या देखभाल करता था, उसके पास ले गए। पूछे कि अपने बच्चे के सामने, जो बच्चा था उनका पोता था, कि आप इतना बड़ा हाथी है, आप जंजीर तोड़ देती हैं हाथियाँ, लेकिन आपने इसको रस्सी से क्यों बांधा हुआ है, क्या रस्सी को नहीं तोड़ पाई है? तो जो हाथी का रखवाला था उसने जवाब दिया, जब ये छोटा था, था हाथी जब पैदा हुआ था तब से मैं इसको रस्सी से बांधता हूँ। जैसे जैसे बड़ा करता गया उसको रस्सी से बांध देता था, वो तभी बच्चे में वो इधर उधर खींचता था लेकिन टूटता नहीं था रस्सी। तो डेली बांधने से उसको जब बच्चा बचपन में वो तोड़ने की कोशिश किया और नहीं टूट पाया, तो उसके दिल में एक बैठ गया कि नहीं ये रस्सी मेरे से नहीं टूट पाएगा। और जब इसके दिल में बैठ गया तो ये बड़ा हो गया, तब भी ये प्रयास नहीं करता, क्योंकि इसके दिल में है कि मैं रस्सी नहीं तोड़ पाऊंगा।
तो आज कितना भी बड़ा हो गया, लेकिन उसके दिल में है कि मैं रस्सी नहीं तोड़ पाया, तो उसके दिल में जो बात बैठी है वो आज तक बैठी है, इसलिए वो अब प्रयास भी नहीं करता। दादाजी आगे बढ़े, कह रहे इससे तुम्हें क्या सबक मिला? लड़का बोला कि मेरे को लगा कि मतलब जैसी आदत बन जाती है और जो आदमी के दिमाग में डाल दिया जाता है आदत, वैसा उसका परिवेश हो जाता है, वैसे ही वो उसके दिमाग का डेवलपमेंट हो जाता है। भाई भाई बस यही बताना चाहता था। आप ज़िंदगी में किसी चीज़ का अगर कमी महसूस किया या आपने ज़िंदगी में कोई चीज़ की अगर आपने कमी डाल ली कि मेरे दिमाग में कहीं एक ये भाव है या ये चीज़ है जिसकी वजह से मैं एक गोल नहीं पा सकता, या विफलता को पाल लिया कि एक बार विफल हो गया, ज़िंदगी में मैं सफल नहीं हो सकता, और ये जब आपके दिमाग में पाल लिया तो ज़िंदगी में आपको पंगु बना देगा। जैसे हाथी शरीर बड़ा हो गया, विशालकाय हो गया, लेकिन उसके दिमाग से पंगु हो गया, वो एक मामूली रस्सी को नहीं तोड़ पा रहा। वैसे ही ज़िंदगी में जब तुम मेंटली, दिमागी तौर से, मानसिक तौर से वीक हो जाओगे, ये मान लोगे कि मैं हार गया, तो ज़िंदगी में कोई भी शिक्षक हो, माता-पिता हो, कोई भी जो ज्ञान आपको देते हों, कोई भी आपको रास्ता दिखाते हैं, वो कुछ नहीं कर सकते। वो तो केवल आपको रास्ता बताते हैं, चलना आपको है। लेकिन आप पहले से बोलते हैं ना कि मन का हार सबका हार, आपने मन से ही हार मान लिया। अब मन से मान लिया कि मैं हार गया हूं, मैं कुछ नहीं, मेरे से नहीं हो पाएगा, तो दुनिया का कोई भी शक्ति, कोई भी शिक्षक कुछ नहीं कर सकता। वो आपके बदले तो कुछ नहीं कर सकता ना, वो आपको ही, आप में एक आत्मा जगाने की कोशिश करेगा, लेकिन वो आप उसको जगाओगे तब तो आपके दिल तक बात पहुंचेगी, तब तो। आपने सुना होगा हनुमान जी के अंदर अपार शक्ति थी, लेकिन कई बार वो भूल जाते थे अपनी शक्ति को। ऐसा मैंने सुना है, मेरे को पूरा ज्ञान नहीं है इसके विषय में, लेकिन जो सीरियल वगैरह में दिखाया उसके हिसाब से बोल रहा हूँ, क्योंकि मैं कभी भी जो, जो भी मैं बोलता हूँ, मैं story नहीं बोलता, मैं story पढ़ता भी नहीं हूँ ज़्यादा। मैं भगवान कृष्ण के बारे में पूछेंगे तो ज़्यादा मेरे को भगवान कृष्ण की लीला नहीं पता है, लेकिन गीता का अध्ययन है, उनका दर्शन मुझे पता है।
मुझे ऐसे आप अष्टावक्र जी की कहानी पूछेंगे मेरे को उतना नहीं पता है, थोड़ा बड़ा इंसिडेंट पता होगा, लेकिन उनका दर्शन मुझे पता है। आप कितने भी दार्शनिक लोग हैं या महात्मा बुद्ध हो गए, थोड़ा मोड़ा अभी तो जानता हूँ, लेकिन मुझे उनका दर्शन पता है। उन्होंने जो समाज को राह दिखाई, जो बोला, उसमें क्या निचोड़ था, वो मुझे पढ़ता हूँ और जानने की, समझने की कोशिश करता हूँ। मेरे को किसी की ज़िंदगी में ज़्यादा, मतलब बहुत छोटी सी ज़िंदगी है, इतना मेरे पास भी अध्ययन करने का समय नहीं मिलता और मेरे को उतना मतलब एक अट्रैक्ट नहीं करता, ऐसा बोल सकते हैं आप। मेरे को वो चीज़ अट्रैक्ट करते हैं जिन्होंने वो राह दिखाया, वो राह से मेरे को राह मिलेगा और मैं वो राह दूसरे को दिखा सकता हूँ। तो अगर आपके दिमाग में ये बैठ गया बुरी तरह से कि आप कुछ नहीं कर सकते, तो कुछ नहीं कर सकते। आप अपने कोई भी ज़िंदगी, कोई ज़िंदगी में कोई भी परेशानी है, अगर आप उसके लिए ये मान लो कि मैं इस परेशानियों से बाहर निकल सकता हूँ, तो दुनिया का कोई भी ताकत आपको परेशानियों में हरा नहीं सकता, आपको वहाँ पे जकड़ नहीं सकता, आप उससे खुद बाहर निकल आओगे। ये आ, हर इंसान में ऊपर वाले ने पावर दिया हुआ है, बस उसको समझना आपको है। सामने वाला टीचर है, आपसे बड़े लोग हैं, बुजुर्ग लोग, वो आपको रास्ता बताएंगे, लेकिन समझना किसको है? आपको है। आप जिस दिन समझ जाओगे उस दिन रास्ता निकल जाएगा। अपने परेशानियों को एक बार विफल हो गए, एक बार असफलता मिल गई, सॉरी विफलता मिल गई, उसको दिल में मत बैठाओ कि अगर मिल गया तो मैं ज़िंदगी में ये नहीं कर सकता, ऐसा मत सोचो। ये बैठने मत दो दिमाग में। आप में वो सारे शक्ति है, सारे गुण हैं, सारे चीज़ हैं जो एक सफल इंसान जो बहुत बड़ा मुकाम हासिल किया है उसमें है। बस उन्होंने अपने इस गुण को पहचाना और वो ऐसा प्रयास किया और उन्होंने कभी भी अपने विफलताओं में हार नहीं माना, घुटने नहीं टेके, तो आज वो एक मुकाम हासिल किया। आप भी वो कर सकते हो, लेकिन परेशानियों से लड़ना सीखो, उसको समझना सीखो और परेशानियों के सामने घुटने टेकना नहीं चाहिए। ये कभी भी मत दिल में बैठने दो कि मैं ये नहीं कर सकता। आप सब लोग सफल हो सकते हैं। यही मेरा कहना था। आज का वीडियो यहीं समाप्त करता हूँ। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा। अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए। तो अब वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं। जय हिंद।